जैसिक मिना वर्दी चैनल से आपका तहें दिल से स्वागत करता हूं दोस्तों सभी आपको पता है वर्दी चैनल में हम अपना जो ओनलाइन ने पिप ए उनलाइन जो जी की रास्तान जी के है जो पढ़ा रहे हैं आपको उसको विस्तार से अपन जानकारी कल हमने एक टोपिक डाला था आपको और उसमें आपने को अच्छा रेजल्ट भी मिला था जिसके बाद में आपन उसकी बात करते हैं आगे जो हमने छोड़ा था उसमें हम सबसे पहले रास्तान के पडोसी राज्जू की क्या करेंगे बाते करेंगे या फिर उनकी सीमा रेखा का निर्दारन क करेंगे जैसा कि मैं आपको डालता हूँ राजस्तान के राजस्तान के पडोसी राज्ज्य या पडोसी या देश इनकी मद्द जो सीमा बनाता है जिन सीमाओं का हम निर्धारन करेंगे जैसे कि मैं यहाँ पे आपको राजस्तान के पड़ोसी राज्य वैं, देश के बारे में चाहरी देता हूँ, जिससे पहले अपन एक छोटा सा राजस्तान का मानचा आते हैं, और उसके बाद में इसका अध्यान करते हैं, जैसे कि हमने यह राजस्तान का एक छोटा राज्या बनाया जिसके माध्यम से हम राजस्तान के पड़ोसी राज्यों की क्या करेंगे बाते करेंगे जैसे सबसे पहले अपन देखे जब भी दिसा पड़ते है रिजिनिंग के अंतरगत तो इस दिसाएं मूलते चार मानी जाती है जब इसको पड़ते हैं तो दिसाएं हो जाती है आठ जैसे राजस्तान की ये दिसा हो गई आपकी उत्तर नीचे चले तो ये हो जाती है दक्षिन इधर चले तो यहाँ पे हो जाती है आपकी पुरव दिसा और इधर चले तो यहाँ पे पढ़ दे तो बीच बीच में से ये रेखाई और खीज देते हैं तो इससे पता चलता है कि मूलत दिशाएं कितनी हो जाते हैं जब पढ़ते हैं तो आठ ये तो हो गई उत्तर ये हो गई पूरव इन दोनों के बीच में हो गई उत्तर पूरव फिर यहां से जब नीचे चलत तो यह जो पूरव और दक्षिन है यहां पर यह जो दिशा हो गई वो हो गई दक्षिन पूरव दिशा उसके बाद में हम यहां पसिम और दक्षिन के बीच में चलें तो यह हो जाती है दक्षिन पसिम दिशा और उत्तर और पसिम के बीच में चलते हैं तो यह दिशा हो जात कौन सा है पाकिस्तान लेकिन अगर हम यहां पे भारत की बात करते हैं तो यह जो अपना छोटा भारत है जिसकी अपन चर्चा कर रहे हैं यह जो भारत है इसकी पडोसी देशों की अगर अपन बात करें तो भारत की जो इस्तली सीमा को टच करने वाले पडोसी देश हैं वो त पर आजाता है आपका अफगानिस्तान, अफगानिस्तान से इदर चले तो यहां पर आपका आजाता है नेपाल, फिर इसके उपर की तरफ आजाता है चेन, फिर यहां पर आप से बात करें तो आजाता है बुटान, नीचे चले तो यहां पर आजाता है म्यानवार, और एक यह जो स्तली सीमा को टच करने वाला देश आ जाता है बांगला देश लेकिन भारत के अगर वास्टविक पड़ोसी देशों की बात करते हैं तो हम इस स्रीलंका को और इसमें क्या कर देते हैं सामिल लेकिन यहाँ पर चर्चा करते हैं थोड़ा सा और भी नीचे चले तो यह तो साथ केवल स्तली सीमा को अगर हम यहाँ पर इंडोनेशिया को देखे तो इंडोनेशिया भी भारत के साथ तटे सीमा बनाता है और इधर एक पडोसी देश ओर है जिसे अपन बोलते हैं माल दीप ये भी तटी सीमा बनाता है और यहां म्यानमार और इंडोनेसिया के पास में कोको दीप आता है कोको दीप के दुआरा यहां पे एक छोटा सा देश आ जाता है जिसे हम बोलते हैं थाइलेंड ये भी भारत क साथ जली या फिर तटी सीमा का निर्धारण करता है लेकिन यहां हम भारत की बात ने करके केवल राजस्तान की बात करेंगे और राजस्तान के साथ केवल एक ही देज है वो हमारी क्या बनाता है पडोसी सीमा जिसमें हम बात कर रहे हैं वो है पाकिस्तान इस पाकिस्तान के अ हुआ है पाकिस्तान दक्षिन पसिम की अगर बात करें तो यहाँ पे पडोसी राज्य है जिसे हम बोलते हैं गुजरात इधर अगर दक्षिन पूराओ के तरफ चलते हैं तो यहाँ पे बैठा हुआ है मद्दे परदेश और पूराओ में चलते हैं तो यहाँ पे है योपी औ और यहां उत्तर पूरव की ओर चले तो यहां पे एक छोटा सा पडोसी देश है जिसे हम बोलते हैं हरियाना और इधर छोटा एक ओर राज्य है सोरी देश निकल गया तो यहां पे जो राज्य है वो कौन सा है पंजाब है अब देखो यह कितनी थी सीमा बनाते जिससे सबसे पहले हमें यह पता चला कि राजस्तान के उत्तर में कोन है पंजाब है उत्तर पूरव में कोन है हरियाना है पूरव में कोन है यूपी है दक्षिन पूरव में कोन है MP है दक्षिन पसे में कोन है गुजरात और उत्तर पसे में कोन बैठा हुआ है पाकिस्तान अब देखो प गांधी नगर कौन सी नदी के किनारे है तो ये गांधी नगर जो है वो कौन सी नदी के किनारे है साबर मती कौन सी नदी के किनारे साबर मती नदी इस साबर मती नदी की बात करें तो इसका उदगम तो होता है राजस्तान से राजस्तान में भी अरावली प्रवतमाला के पस् देता है उसके बाद में अगर हम मद्य पर्देश की राजदानी की बात करें तो मद्य पर्देश की राजदानी है भोपाल और यहां भोपाल से अगर बात करें तो भोपाल में एक मिथाइल आईसोसाइड गैस का क्या हुआ था रिसा हुआ था और यह गटना गटी थी भोप पता च्छादन ł और श सवयम केटर शासिद परदेश भी है और इसके राजदाने भी क्या है चन्डी गड़ है तो यहां हमें पता चिला पंजाब हरियाना की राज़दानी चंडिगर, UP की राज़दानी लखनव, मद्यपर्देस की राज़दानी भोपाल और गुज्रात की राज़दानी गांधेनगर और पाकिस्तान की राज़दानी जो है वो कुन सी है? इशलामाबाद अब देखो हमें ये बात करनी है कि ये कितनी लंबी सीमा ये राजस्तान के साथ बनाते हैं जैसे पाकिस्तान के साथ अगर बात करें तो राजस्तान पाकिस्तान के साथ केवल एक सुस एक हजार सत्तर केमी अंतराश्टी सीमा बनाता है लेकिन अगर हम इसका अध्यन करते हैं तो हमें पता चलता है कि यहाँ पे अगर हम यह डाल दे कि भारत और पाकिस्तान के मद्दे की सीमा की अगर बात करें तो अंतरास्टे सीमा हैं लेकिन इस रेखा का एक नामकरण भी है जिसे हम रेड किलफ रेखा के नाम से भी जानते हैं जिसकी चर्चा मैं अभी थोड़ा आगे चल कर एक साथ करूँगा तो यह पाकिस्तान के साथ रास्तान कितनी लंबी अंतरास्टे सीमा बनाता है 1070 के में और राजस्तान के इस सीमा को टच करने वाले चार जिले हैं जिसकी वात भी अपना भी करेंगे और पाकिस्तान के नो जिले हैं जो राजस्तान की सीमा को क्या करते हैं टच करते हैं इसके अलावा अगर आपन बात करें गुजरात की ये गुजरात राजस्तान के साथ कौन सी सीमा क्योंकि गुजरात भी भारत का ही एक राज्य है और राजस्तान भी तो इन दोनों के मद्दे अंतहर राजसीमा क साथ बात करें तो मद्दे परदेश इसके साथ सीमा बनाता है सोला सो के में कितनी बनाता है सोला सो के में आप देखो विड़ा हपन यहाँ पर जो बात कर रहे हैं कि मद्दे परदेश सोला सो क्यूशन आता है पुलिश के अंदर भी आता है परतेग जो राजस्तान से संबंदित competition होती है उनमें परतेग में पूछा जाता है कि राजस्तान का कौन सा पडोसी राज्य सरवाधिक अंतहर राजसीमा बनाता है तो वो कौन सा आ जाता है मत्दे परदेश आ जाता है लेकिन अगर इसी क्यू यूपी कितनी सीमा बनाता है तो यूपी बनाता है 877 केमी तो जो राजस्तान के साथ और हर्याना की बात करें तो वो बनाता है 1262 केमी अंतहर राजसीमा और ये पंजाब की बात करते हैं तो नमासी केमी अंतहर राजसीमा का निर्दारन करता है जिन विध्यारतियों ने ब आपको समझ में अगर अच्छी तरह से आ रहा है तो आप बिलकुल इस चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे इस चैनल को लाइक भी करेंगे और अपने दोस्तों के साथ इसे सेर भी करेंगे अभी जो मैं आपको बदा रहा था कि पंजाब 89 के में अंतहर राज सीमा बनाता या बोगोले के स्तिते को दरसाते हैं जिसकी चर्चा अगर मैं यहां से कड़ता हुआ आगी चलो तो हम एक एक उठाएंगे और फिर उसकी विस्तार से जिसे पंजाब के दो तो राजस्तान के दो हरियाना के कितने साथ तो राजस्तान के भी कितने साथ एक दूसरे की सीमाओं को क्या करते हैं छूते हैं ये जिलों की बाख यूपी के कितने जिले दो और राजस्तान के कितने जिले दो एक दूसरे की सीमा को छूते हैं इसको मैं 6 जिले राजस्तान के कितने जिले 6 ये भी एक दूसरे की सीमा को क्या करते हैं छूते हैं इधर अगर अगर अपन बात करें पाकिस्तान पाकिस्तान की दो तो रजे और इसके अलावा जिलों की बात करें तो 9 जिले और यहाँ पे अगर बात करें कि पाकिस्तान को राजस्तान की कितने जिले टच करते हैं तो 4 करते हैं कितने करते हैं 4 अब देखो जैसे कि हमने बात किया तो यहाँ पे एक सीधा क्यूशन आता है जो आने वाली केंपेटिशनों में आपसे पूछा भी गया है कि राजस्तान के कुल पडोसी राज्यों की संख्या कितनी है तो यह बात तो आपको नॉर्मल तरीके से पता चल गई कि राजस्तान के पडोसी राज्यों की संख्या की अगर कोई बात कर ले तो उनकी संख्या कितनी है पाँच अगर माहा सागरों की बात कर ले तो माहा सागरों की संख्या भी कितनी है पाँच है अगर यही क्योशन आगे डाल दे कि भारत के मद्यवर्ती राज्यों की संख्या कितनी है तो बारत के मद्यवर्ते राज्यों की संख्या भी कितनी है पाँच है और यह संपूर पर्थवी यहाँ पर बात करें तो यह पाँच पड़ोसी राज्य है, इन में से सरवादिक सीमा कोन बनाता है, देपरदेश, दूसरे नमबर पे सरवादिक कोन बनाता है, हरियाना, और तीसरे नमबर पे सरवादिक कोन बनाता है, गुजरात, 1022, और चोथी नमबर पे सरवादिक बनात यूपी 877 और पंजाब कितने बनाता है 69 के में और पाकिस्तान जो अंतराज़्टी सीमा बनाता है वो कितने बनाता है 1070 के में बिलकुल अगर अपन बात करें अब जैसे ही आम इसको आगे पड़ेंगे तब हमें पता चलेगा कि पाकिस्तान और राजस्तान के मद्दे संबं के बात करेंगे यही टोपिक हम आगे डालने वाले हैं जिसको हम इससे आगे जैस्ट यही चलेंगे और इनके संबंदों के हम संपूर्ण जानकारी प्राप्ते करेंगे लेकिन जिन विद्वान सातियों ने ये अपनी इस वर्दी चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सक्स करेंगे लाइक करेंगे और अपने विद्वान सातियों के साथ इसे सेर भी करेंगे और बहुशे की आप रास्तान करमचारी कहलाएंगे जै हिंद जै भारत झाल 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 झना है झाल झाल